Welcome to next exam. आज है 15 अप्रैल 2023 और 15 अप्रैल 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे मैं इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व चगास रोग दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 14 अप्रैल को विश्व चगास रोग दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। चगास रोग के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 14 अप्रैल को ये विश्व चगास रोग दिवस मनाया जाता है। चगास रोग में हृदय और पाचन संबंधी समस्याएं हो जाती हैं, तो इस रोग के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 14 अप्रैल को ये विश्व चगास रोग दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया गया और 1 अप्रैल को ही उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस मनाया गया। 2 अप्रैल को विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस मनाया गया। 4 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय खान जागरूकता दिवस मनाया गया। 5 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस और अंतर्राष्ट्रीय विवेक दिवस मनाया गया। 6 अप्रैल को विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया गया। 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया। ये इंपॉर्टेंट है, विश्व स्वास्थ्य दिवस। अच्छा, 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया गया और इस बार के विश्व होम्योपैथी दिवस की थीम थी वन हेल्थ वन फैमिली। 11 अप्रैल को राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस और विश्व पार्किंसंस दिवस मनाया गया। 12 अप्रैल को मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। तो अप्रैल में अभी तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर पूर्व भारत के पहले एम्स का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? तो नॉर्थ ईस्ट का पहला एम्स अभी बनके तैयार हुआ है और इसका उद्घाटन गुवाहाटी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नॉर्थ ईस्ट के पहले एम्स का उद्घाटन गुवाहाटी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपनी coffee table book the banker to every Indian launch की है? तो ये एक कॉफी टेबल बुक है the banker to every Indian, इसे एसबीआई ने लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब एक बुक ये थी कोर्टिंग इंडिया, ये नंदिनी दास ने कोर्टिंग इंडिया नामक अभी एक नई बुक लिखी थी। पीयूष बाबेल ने नई पुस्तक गांधी सियासत और सांप्रदायिकता लिखी। वाणी त्रिपाठी ने अपनी पहली पुस्तक why can't elephant be red लिखी है और Basu Chatterjee and middle of the road cinema नामक पुस्तक का विमोचन हुआ है। इसे अनिरुद्ध भट्टाचार्य ने लिखा है। तो ये अभी रिसेंट बुक्स हैं, ये आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2022 में टॉप पर रहा है? तो अभी आंध्र प्रदेश राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2022 में टॉप पर रहा। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब आंध्र प्रदेश टॉप पर रहा है तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? विशाखापट्टनम। आंध्र प्रदेश की अभी नई कैपिटल बन गई है विशाखापट्टनम। आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं जगन मोहन रेड्डी और आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन। अच्छा, अभी आंध्र प्रदेश में अधिकतम वन क्षेत्र विकसित हुआ है। आंध्र प्रदेश के कड़प्पा जिले में तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज की गई। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने 20 केंद्रों पर पर्यटक थानों का उद्घाटन किया है और आंध्र प्रदेश ने अपनी नई राजधानी विशाखापट्टनम को घोषित किया है। अभी तक राजधानी थी अमरावती, लेकिन अब आंध्र प्रदेश ने विशाखापट्टनम को अपनी नई राजधानी घोषित कर दिया है। अग्निकुलम कॉस्मोस ने भारत का पहला निजी लॉन्च पैड आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में स्थापित किया। अच्छा, भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है आंध्र प्रदेश, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने मद्रास हाईकोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है? तो जस्टिस बट्टू देवानंद ने मद्रास हाईकोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं जस्टिस बट्टू देवानंद, इन्होंने ही अभी मद्रास हाईकोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। एक ये नाम लिखा है जस्टिस ए के सिंह, ये नाम सुन के कुछ याद आया? अभी त्रिपुरा हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस बने हैं जस्टिस ए के सिंह। अच्छा, एलआईसी ने चीफ इन्वेस्टमेंट ऑफिसर के रूप में रत्नाकर पटनायक को नियुक्त किया है। सुजुकी मोटरसाइकिल इंडिया ने केनिची उमेदा को नया एमडी नियुक्त किया है। टाटा पावर ने प्रबीर सिन्हा को एमडी एंड सीईओ के रूप में नियुक्त किया है। हीरो मोटोकॉर्प का सीईओ निरंजन गुप्ता को नियुक्त किया गया। एक्सिस सिक्योरिटीज का नया MD and CEO Pranav Haridasan को नियुक्त किया गया और एनडीटीवी ने यूके सिन्हा को गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया है। ये अभी रिसेंट के अपॉइंटमेंट हैं, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बहरीन ने किस देश के साथ अपने राजनयिक संबंध फिर से शुरू किए हैं? तो अभी बहरीन ने पूरे दो साल के बाद कतर के साथ अपने राजनयिक संबंध फिर से शुरू किए हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब कतर, तो ये है मैप में कतर। कतर की कैपिटल क्या है? दोहा। कतर की करेंसी क्या है? कतरी रियाल। और कतर के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान बिन जसीम अल थानी। कौन है prime minister? Mohammed bin Abdul Rahman bin Jassim Al Thani. Next question है, हाल ही में किसे business leader of the decade पुरस्कार मिला है? तो अभी कुमार मंगलम बिड़ला को business leader of the decade पुरस्कार मिला। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन द्वारा आयोजित तेरहवें मैनेजिंग इंडिया अवार्ड्स में business leader of the decade का पुरस्कार कुमार मंगलम बिड़ला को मिला है। ये हैं कुमार मंगलम बिड़ला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा शहर पहले वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो अगले सप्ताह नई दिल्ली पहले वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय को टाइम के 100 प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया है? तो अभी शाहरुख खान को टाइम के 100 प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इस लिस्ट में इंडिया के दो लोग शामिल हुए हैं, एक हैं शाहरुख खान और दूसरे हैं एस एस राजामौली। शाहरुख खान को आइकन सूची में शामिल किया गया है और एस एस राजामौली को पायनियर सूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बच्चों के लिए ऑक्सफोर्ड मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो अभी घाना बच्चों के लिए ऑक्सफोर्ड मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश बना। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब घाना, तो ये है मैप में घाना। घाना की कैपिटल क्या है? अकरा। घाना की करेंसी क्या है? घाना कैडी। और घाना के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? नाना अकुफो अडो। कौन है? नाना अकुफो अडो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमन सहरावत ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो अमन सहरावत, इन्होंने अभी एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। कजाकिस्तान के अस्ताना में अमन सहरावत ने एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। यह है अमन सहरावत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पशु संरक्षण के लिए किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अ हेल्प कार्यक्रम शुरू किया है? तो अभी पशु संरक्षण के लिए उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी ने अ हेल्प कार्यक्रम शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इसमें क्या होगा, अ हेल्प कार्यक्रम में जितने भी पशु हैं उनकी टैगिंग की जाएगी, उनका कृत्रिम गर्भाधान कराया जाएगा। इस टाइप से पशुओं से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व किया जाएगा। तो उत्तराखंड की बात है तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अभी पशु चिकित्सा और आयुर्वेद पर अंतर्राष्ट्रीय आयुर्वेद सम्मेलन का उद्घाटन हरिद्वार में हुआ है। उत्तराखंड सरकार ने राज्य के कार्यकर्ताओं के लिए 10% क्षैतिज आरक्षण की घोषणा की है। उत्तराखंड के विधानसभा भवन में फूलदेही उत्सव मनाया गया है। रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तराखंड बना है। अच्छा, उत्तराखंड में फूलों की घाटी है, फूलदेही त्योहार उत्तराखंड में मनाया जाता है। हरेला पर्व उत्तराखंड में मनाया जाता है। हरेला पर्व ये उत्तराखंड में मनाया जाता है। अच्छा, Jim Corbett national park Uttarakhand में है। ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, सबसे पुराना है, इसीलिए इसका पूर्व नाम पूछा जाता है। इसका पूर्व नाम है Hailey national park. Next question है, हाल ही में भारत, जापान और फ्रांस ने किस देश की आर्थिक मदद के लिए साझा मंच लॉन्च किया है? तो अभी भारत, जापान और फ्रांस ने श्रीलंका की मदद के लिए साझा मंच लॉन्च किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप श्रीलंका की मदद के लिए लॉन्च किया तो ये है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे। कोलंबो कॉमर्शियल कैपिटल है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रूपी। श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रनिल विक्रमसिंघे। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? दिनेश गुणवर्धन। अभी श्रीलंका के बैंक ने एक भारतीय रुपया नामित नोस्ट्रो खाता खोला है। दिवंगत सीडीएस बिपिन रावत के सम्मान में श्रीलंका के श्री मुक्तिनाथ मंदिर में घंटी लगाई गई है। भारत ने आर्थिक सहायता योजना के अंतर्गत श्रीलंका को 50 बसें प्रदान की हैं और 2024 में अंडर 19 वर्ल्ड कप की मेजबानी श्रीलंका करेगा। अच्छा, इंडिया और श्रीलंका के बीच में पाक की खाड़ी है, इसे पाक स्टेट या शुद्ध हिंदी में पाक जल डमरू मंडल कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत में सबसे ऊँची अंबेडकर जी की प्रतिमा का अनावरण किस राज्य में किया गया है? तो अभी तेलंगाना में भारत में सबसे ऊँची अंबेडकर जी की प्रतिमा का अनावरण किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। आपको पता है 14 अप्रैल को अंबेडकर जयंती होती है। अंबेडकर जयंती पर तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने तेलंगाना में अंबेडकर जी की 125 फीट ऊँची प्रतिमा का अनावरण किया। यह है भीमराव अंबेडकर की 125 फीट ऊँची प्रतिमा। इसका अनावरण तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने किया है। अब तेलंगाना तो ये है मैप में तेलंगाना। तेलंगाना की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर कौन है? के चंद्रशेखर राव। और तेलंगाना के गवर्नर कौन है? डॉक्टर तमिलिसाई सौंदरराजन। अभी तेलंगाना सरकार ने लेक डेवलपमेंट प्रोग्राम जारी किया। तेलंगाना में समता कुंभ शुरू हुआ है। तेलंगाना पुलिस महानिदेशक के रूप में अंजनी कुमार ने पदभार ग्रहण किया है। तेलंगाना में नीम के पेड़ों की पत्तियाँ डाईबैक रोग से प्रभावित पाई गई हैं। तेलंगाना सरकार ने कांटी बेगुलू योजना को फिर से लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने बंदरगाहों पर ग्यारहवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया है? तो केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री हैं नितिन गडकरी। इन्होंने अभी मुंबई में ग्यारहवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया। बंदरगाहों पर ग्यारहवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को नितिन गडकरी ने संबोधित किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य की गोंड पेंटिंग को जीआई टैग मिला है? तो मध्य प्रदेश की गोंड पेंटिंग को अभी जीआई टैग मिला। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा। क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अच्छा, अभी 31 मार्च को इंडिया के 33 नए प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिल गया है और ये इंपॉर्टेंट है। इनके लिए मैंने अलग से ये वीडियो बना दिया है। आपको बस GI tags Indresh RC search करना है, जीआई टैग इंद्रेश आरसी, आपको ये वीडियो मिल जाएगा और इस वीडियो को आप एक बार जरूर देखिए। इंडिया के 33 नए प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला है। इसमें से बहुत सारे प्रोडक्ट्स ऐसे हैं जो competitive exam point of view से इंपॉर्टेंट है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का सफल ट्रायल किस शहर में किया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C. Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.